दोस्तों, आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं DNS server को। जानेंगे कि DNS server kya hote hai, DNS server कैसे काम करते हैं, हमारे फ़ोन में DNS server क्या करता है, उसके अलावा DNS server की मदद से कैसे हम किसी आर्टिकल को जो भी वेबसाइट को विजिट करते हैं उस पर जो एड्स दिखाए जाते हैं DNS server को चेंज करके कैसे हम एड को ब्लॉक कर सकते हैं, चलिए जानते हैं इस वीडियो में। दोस्तों DNS का फुल फॉर्म होता है डोमेन नेम सिस्टम, या तो कह सकते हैं डोमेन नेम सर्वर। अब डोमेन नेम सर्वर जो होता है एक तरह का सर्वर होता है जो कि आईपी एड्रेसेस का एक फोन बुक है। जैसे कि हमारे फोन में जो भी कॉन्टैक्ट लिस्ट होते हैं उसके अंदर जो भी कॉन्टैक्ट्स होते हैं उसे हम सेव करके रखते हैं। उस तरह से एक सर्वर है जिसके अंदर जो भी वेबसाइट्स होते हैं उसके आईपी एड्रेसेस होते हैं। अब जैसे कि हम यूट्यूब पर विजिट करना चाहते हैं तो हम सिंपली अपने ब्राउजर में जाकर यूट्यूब डॉट कॉम सर्च करते हैं, या तो गूगल के वेबसाइट पर जाना है तो गूगल डॉट कॉम सर्च करते हैं। तो जो भी हम यहाँ पे सर्च करते हैं, जो भी वेबसाइट का यूआरएल डालते हैं, ये यूआरएल उसका आईपी एड्रेस नहीं होता। किसी भी इंटरनेट से कनेक्टेड जो भी थिंग्स होते हैं उसको अगर आपको कम्युनिकेट करना है, उससे आपको कॉन्टैक्ट करना है, तो उसके लिए उसका आईपी एड्रेस चाहिए होता है। तो ये आईपी एड्रेस प्रोवाइड करते हैं DNS server. अब जैसे कि हम यूट्यूब डॉट कॉम सर्च करते हैं, गूगल डॉट कॉम सर्च करते हैं, तो इसका आईपी एड्रेस नहीं है। तो जब हम कुछ यूट्यूब या तो फिर गूगल को सर्च करते हैं, इसके वेबसाइट का यूआरएल डालते हैं, तो ये क्या होता है, रिक्वेस्ट जाता है DNS server के पास में, और DNS server बताते हैं कि जो भी आपने वेबसाइट का यूआरएल डाला है उसका क्या आईपी एड्रेस है, और इस तरह से उस आईपी एड्रेस को लेने के बाद में आपका ब्राउजर जो है उस वेबसाइट को विजिट करके दिखाता है। अब जैसे एग्जांपल ले लेते हैं, हमारे फोन में जो फोन बुक होता है, कॉन्टैक्ट लिस्ट होते हैं, तो हमने जैसे कि अपने किसी भी रिलेटिव या तो किसी फ्रेंड का नाम सेव करके रखा है, तो हम नंबर तो याद नहीं रख सकते, बट उनका नाम याद रख सकते हैं। तो ऐसा ही होता है इसमें भी, तो नाम याद नहीं रख सकते तो हम फोन बुक के अंदर क्या करते हैं, बहुत सारे लोगों का कॉन्टैक्ट नंबर सेव कर लेते हैं, उसके आगे नाम लिख देते हैं। तो हम जब भी कुछ नाम सर्च करते हैं तो हमें फोन बुक कॉन्टैक्ट बता देता है कि जो आपने नाम सर्च किया उसका क्या कुछ नंबर है, उसके बाद में उस नंबर पर आप कॉल करते हैं, ना कि उस व्यक्ति के नाम पर। तो सेम ऐसे DNS server काम करता है। जब कोई भी वेबसाइट का आप यूआरएल डालते हो तो DNS server के पास में रिक्वेस्ट जाता है, DNS server बताता है कि जो भी आपने रिक्वेस्ट किया है उसका क्या आईपी एड्रेस है और उस आईपी एड्रेस को विजिट किया जाता है। तो इस तरह से कुछ DNS server काम करता है। तो हमारे फोन में ब्राउजर होता है, हमारे फोन में जो भी कुछ सर्च करते हैं तो DNS server की जरूरत पड़ती है। तो सेटिंग्स के अंदर आपको प्राइवेट DNS करके एक सेटिंग्स ऑप्शन मिल जाता है, इसमें आप जाकर DNS सर्वर्स को, अलग अलग सर्वर्स आते हैं, इसको सेटिंग कर सकते हैं। अब जैसे कि गूगल का सर्वर आता है, क्लाउडफ्लेयर का आता है, उसके अलावा नॉर्टन का आता है, बहुत सारे अलग अलग DNS सर्वर्स होते हैं। तो यहाँ पे एक DNS server है AdGuard.com का। AdGuard.com के DNS server को अगर आप कनेक्ट कर लेते हो अपने फोन से, जिसके बाद में कोई भी आर्टिकल आप पढ़ने जाते हो, किसी वेबसाइट पर विजिट करते हो, जिसके बाद में क्या होगा कि वहां पे जो ऐड होते हैं वो ऐड आपको नहीं दिखाए जाएंगे। तो चलिए चलते हैं फोन के स्क्रीन पे, देखेंगे कि DNS server जो भी हम कैसे कनेक्ट कर सकते हैं, कैसे चेंज कर सकते हैं, और एडगार्ड के DNS server को यूज करके कैसे हम जो भी आर्टिकल दिखाए जाते हैं, जो भी वेबसाइट पे हमें एड्स दिखाए जाते हैं, उसको ब्लॉक कर सकते हैं।
दोस्तों यहाँ से हम जाते हैं, ओपन करते हैं सेटिंग्स को। सेटिंग्स में जाने के बाद में यहाँ पे आपके पास में कनेक्शन सेटिंग्स होंगे, तो यहाँ पे हमारे पास में कनेक्शन सेटिंग, तो इसके अंदर आपको जाना है। कनेक्शन सेटिंग में जाने के बाद में यहाँ पे आपको मोर कनेक्शन सेटिंग का ऑप्शन मिल रहा है, इसके अंदर जाना है। मैं सैमसंग का फोन यूज कर रहा हूँ तो सैमसंग में आपको सेम टू सेम मिलेगा, कोई और फोन यूज करे तो कुछ अलग वहाँ पे देखने को मिल सकता है। अब यहाँ पे मोर कनेक्शन सेटिंग्स में जाएंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिल रहा है आपको प्राइवेट DNS, यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑटोमेटिक पे सेट किया हुआ है, या तो फिर आपको इतना झंझट नहीं करना तो आपके सेटिंग्स में सर्च का ऑप्शन होगा, सिंपली यहाँ पे प्राइवेट DNS सर्च कर लीजिए, जिसके बाद में प्राइवेट DNS का सेटिंग आपके सामने आ जाएगा। इस पर क्लिक करके आप इस सेटिंग्स के अंदर आ सकते हैं। अब यहाँ पे हमारे पास में जो प्राइवेट DNS है इसके ऊपर अगर हम क्लिक करते हैं तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमारे पास में तीन ऑप्शन दिखा रहा है। आप देखेंगे तो यहाँ पे एक ऑफ करने का ऑप्शन है। अगर आप प्राइवेट DNS को यहाँ पे ऑफ कर देते हो, जो भी आपके आईएसपी है जिसके थ्रू आप इंटरनेट चला रहे हो उनके थ्रू DNS काम करेगा और वहां से जाएगा। ऑटोमेटिक पे अगर रहता है तो ऑटोमेटिक बाय डिफॉल्ट जो भी एंड्रॉइड फोन होते हैं उसके अंदर गूगल का यहाँ पे DNS यूज होता है, तो ऑटोमेटिक पे है तो गूगल का DNS यूज हो सकता है। और यहाँ पे एक और ऑप्शन मिलता है private DNS provider host name. यहाँ पे अगर आप आते हो, इसके ऊपर क्लिक करेंगे आप, तो यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है कि आप कौन से वेबसाइट कौन से DNS को कनेक्ट करना चाहते हैं। तो AdGuard का जो DNS है उसका DNS आपको सिंपली यहाँ पे लिखना होगा DNS dot AdGuard dot com. तो ये है AdGuard का DNS का एड्रेस। इसको आपको लिखने के बाद में सिंपली यहाँ पे सेव कर देना है। सेव करने के बाद में ये आपका DNS कनेक्ट हो गया। अब चलिए हम यहाँ पे आपको दिखाते हैं कोई भी वेबसाइट विजिट करके। जैसे कि अगर हम यहाँ पे जाते हैं, क्रोम को ओपन करते हैं। क्रोम को ओपन करने के बाद में यहाँ पे किसी भी आर्टिकल को हम खोल लेंगे। जैसे कि यहाँ से हम एक आर्टिकल को ओपन कर लेते हैं, कोई भी आर्टिकल ले लेते हैं। चलिए ये पेटीएम का कुछ न्यूज़ है तो इसे हम ओपन कर लेते हैं। लाइव मिंट का ये वेबसाइट है, तो यहाँ पे आएंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे जो भी एड्स के जगह होंगे वो सारे ब्लॉक्ड होंगे। यहाँ पे हमें कोई भी एड्स नहीं दिखाई देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो, तो ये जगह हमें एड्स दिखाई देने वाला था, ये यहाँ पे ऐड नहीं आ रहा। उसके अलावा यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे भी ऐड आना चाहिए, ये नहीं आ रहा। यहाँ पे ऐड आ रहा था, ये नहीं आ रहा। तो यहाँ पे क्योंकि हमने प्राइवेट DNS को यहाँ पे सेटअप कर लिया है, AdGuard के DNS को सेटअप कर लिया है, इस वजह से ये एड्स नहीं दिखाई दे रहे। अब चलिए हम यहाँ पे DNS को ऑफ करते हैं जो भी हमने सेटअप किया था। कनेक्शंस, मोर कनेक्शन सेटिंग, और यहाँ जाते हैं इसके अंदर ऑटोमेटिक पे सेट कर देते हैं, सेव कर देते हैं। वापस से जाते हैं उसी आर्टिकल के अंदर। इसको हम सिंपली क्या करेंगे, रिफ्रेश करेंगे इस आर्टिकल को। तो आप देखेंगे यहाँ पे एड्स हमें दिखाई देंगे, क्योंकि हमने जो भी AdGuard का DNS लगा रखा था उसे हमने हटा दिया। तो अब आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको एड्स दिखाई देने वाले हैं। तो आप देख सकते हैं जहाँ पे एड्स नहीं दिखाई दे रहे थे, यहाँ पे अब आप ऐड देख सकते हैं इस वेबसाइट के ऊपर। तो कुछ इस तरह से काम करता है AdGuard का DNS, जहाँ पर अपने फ़ोन के सेटिंग में जाकर AdGuard के DNS को लगाने के बाद में आप जो भी वेबसाइट पे विजिट करते हो उसके एड्स को ब्लॉक कर सकते हो। और होप कि आपको समझ में आ गया होगा क्या होता है DNS। तो बस ये था, चलिए अब यहाँ से बाहर चलते हैं।
तो दोस्तों देखा आपने, ये है DNS server कैसे काम करता है, क्या होता है DNS server. उसके अलावा DNS server की मदद से कैसे AdGuard के DNS को यूज़ करके आप किसी भी वेबसाइट पर जो एड्स दिखाए जाते हैं उसको ब्लॉक कर सकते हैं। तो बस ये था एक छोटा सा वीडियो, होप कि आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो अच्छा तो लाइक करिएगा, चैनल को तुमने सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करिएगा। थैंक्स फॉर गाइस, मिलते हैं तब तक के लिए टेक केयर, बाय गाइस।